प्रेज लॉर्ड। आज हम दूसरे कुरिन्थियों की पत्री दस अध्याय से वचनों को पढ़ेंगे, मनन करेंगे। और तैयार रहते हैं कि जब तुम्हारा आज्ञा पालन पूरा हो जाए तो हर एक प्रकार के आज्ञा उल्लंघन को दंडित करें। तुम उन्हीं बातों को देखो जो आँखों के सामने हैं। यदि किसी को अपने पर यह भरोसा हो कि मैं मसीह का हूँ तो वह यह भी जान ले कि जैसा वह मसीह का है, वैसे ही हम भी हैं। क्योंकि यदि मैं उस अधिकार के विषय में और भी घमंड दिखाऊं, जो प्रभु ने तुम्हारे बिगाड़ने के लिए नहीं, पर बनाने के लिए हमें दिया है तो लज्जित न होऊँगा। यह मैं इसलिए कहता हूँ कि पत्रियों के द्वारा तुम्हें डराने वाला न ठहरूं, क्योंकि वे कहते हैं, उसकी पत्रियाँ तो गंभीर और प्रभावशाली हैं, परंतु जब वह सामने होता है तो वह देह का निर्बल और वक्तृत्व में हल्का जान पड़ता है। जो ऐसा कहता है वह यह समझ रखे कि जैसे पीठ पीछे पत्रियों में हमारे वचन हैं, वैसे ही तुम्हारे सामने हमारे काम भी होंगे। क्योंकि हमें यह साहस नहीं कि हम अपने आप को उनमें से जैसे कुछ के साथ गिने या उनसे अपने को मिलाएँ जो अपनी प्रशंसा आप करते हैं, और अपने आप को आपस में नाप तौल कर एक दूसरे से मिलन करके मूर्ख ठहरते हैं। हम तो सीमा से बाहर घमंड कदापि न करेंगे, परंतु उसी सीमा तक जो परमेश्वर ने हमारे लिए ठहरा दी है, और उसमें तुम भी आ गए हो, और उसी के अनुसार घमंड भी करेंगे, क्योंकि हम अपनी सीमा से बाहर अपने आप को बढ़ाना नहीं चाहते, जैसे कि तुम तक न पहुँचने की दशा में होता, वरन मसीह का सुसमाचार सुनाते हुए तुम तक पहुँच चुके हैं। हम सीमा से बाहर दूसरों के परिश्रम पर घमंड नहीं करते, परंतु हमें आशा है कि ज्यों-ज्यों तुम्हारा विश्वास बढ़ता जाएगा, त्यों-त्यों हम अपनी सीमा के अनुसार तुम्हारे कारण और भी घम बढ़ और भी बढ़ते जाएँगे, ताकि हम तुम्हारी सीमा से आगर आगे बढ़कर सुसमाचार सुनाएँ, और यह नहीं कि हम दूसरों की सीमा के भीतर बने बनाए कामों पर घमंड करें, परंतु जो घमंड करे वह प्रभु में घमंड करे, क्योंकि जो अपनी बड़ाई करता है वह नहीं, परंतु जिसकी बड़ाई प्रभु करता है वही ग्रहण किया जाता है।
प्रभु के नाम की स्तुति हो। यहाँ पे पौलुस अपनी सेवा की बात कर रहे हैं। अपनी जो काम प्रभु ने पौलुस को दिया था उसके विषय में वो यहाँ पे बात करते हैं। तो वो पहले तो कुछ लोगों की बात करते हैं कि वो इस प्रकार कहते हैं कि हम उन लोगों के समान नहीं हैं। तो किन वो कुछ ऐसे लोगों की बात करते हैं जो खुद को बहुत समझ बैठे हैं, जो अपने बीच में तुलना करते रहते हैं। तो फिर वो ये भी कहते हैं कि हमको प्रभु ने तुम्हारे पे अधिकार दिया है और वो अधिकार क्यों है? तुम्हें तुम्हारा कुछ बिगाड़ने के लिए नहीं, लेकिन तुम्हें बनाने के लिए, तुम्हारी भलाई के लिए ये अधिकार प्रभु ने प्रभु ने हमें दिया है। तो इन वचनों से काफ़ी कुछ हम सीख सकते हैं। पहले तो हम ये हमको पता चलता है कि अधिकार जो है वो प्रभु की ओर से रचा हुआ एक चीज़ है। खास करके कलीसिया में हम देखते हैं कि कुछ लोगों को प्रभु एक अधिकार के स्थान में रखते हैं। तो ये कौन चुनता है कि किसको अधिकार में रहना है? ये हम कहें तो प्रभु ही कुछ लोगों को अधिकार में रखते हैं। तो सभी लोग अधिकार में रहने के योग्य नहीं होते हैं। तो प्रभु लोगों को बनाते हैं, वो प्रभु प्रभु उनको जब लो कुछ कुछ प्रभु हम सभी को कुछ कुछ काम देते हैं, नहीं तो कुछ लोगों को हमारे नीचे दे, देते हैं कभी कभार और उनको हम कैसे संभालते हैं, उनको हम, उनसे हम कितना प्रेम करते हैं, तो उसके हिसाब से कभी-कभी प्रभु लोगों को अधिकार में रखते हैं। अगर कोई एक इंसान है जिसके नीचे कोई एक छोटा सा बच्चा है, नहीं तो दो तीन बच्चे हैं, नहीं तो कुछ जवान लोग हैं, और उन लोगों को ही वो ठीक से संभाल नहीं कर, संभाल नहीं पा रहा है, प्रेम नहीं कर पा रहा है, उनके साथ वो धीरज नहीं रख पा रहा है, तो ऐसे एक इंसान को प्रभु अधिकार के एक स्थान में कभी भी नहीं बसाएँगे। तो प्रभु के कलीसिया में हम देखते हैं कि हर कोई जो एक अधिकार के स्थान में है, जिनको प्रभु ने वहाँ रखा है, प्रभु ने कलीसिया की भलाई के लिए उनको वहाँ पे रखा है। और उनको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि दूसरों को डांटने के लिए नहीं, दूसरों को अपने नीचे दबा के रखने के लिए नहीं, लेकिन दूसरे को बढ़ाने के लिए, दूसरे को प्रभु में आगे बढ़ाने के लिए, संभालने के लिए प्रभु ने अधिकार को स्थापित किया है। हमारे ऊपर जो अधिकार में रहते हैं, भले वो दुनिया में क्यों ना हो, नहीं तो भले वो कलीसिया में क्यों ना हो, बहुत ज़रूरी है कि हमको उन अधि, उस अधिकार को आदर करना है, क्योंकि ये अधिकार इंसान की ओर से नहीं है, लेकिन ये प्रभु की ओर से है। क्योंकि आगे भी हम देखते हैं यहाँ पे कि पौलुस अधिकार के सीमा की बात करते हैं कि एक सीमा है जो प्रभु ने स्थापित किया है। तो सबसे पहले हमने ये सीखा कि अधिकार बहुत ज़रूरी है। अधिकार हमारे लिए प्रभु ने रखा है और उस अधिकार के अधीन हमको रहना है। तो फिर पौलुस ऐसे कहते हैं कि खुद को मैं, खुद की प्रशंसा हम नहीं करना चाहते हैं, खुद को हम बड़ा बढ़ाना, बड़ा चढ़ाना नहीं चाहते हैं, खुद की खुद की तारीफ, खुद की तारीफ हम नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि प्रभु ही हमारी तारीफ करेगा, वो आखिरी में ये कहते हैं। तो कई लोग ऐसे बचपन से ही ऐसे सिखाया जाता है कि कि अगर तुम खुद को बड़ा चढ़ा के नहीं बताओगे, तुम खुद की तारीफ़ नहीं करोगे, हमेशा अगर तुम बोलोगे नहीं कि मैंने ये किया, मैंने तो ये किया, मैंने तो वो किया, तो कोई तुमको देखेगा नहीं, कोई तुम्हारा तुम्हारी ध्यान नहीं देगा, तुम्हारी ओर ध्यान नहीं देगा। तो आ, ये गलत फहमी बहुत लोगों में बस जाती है। तो कलीसिया में भी जब लोग आते हैं तो उसी प्रकार से अपने को अपनी प्रशंसा करते हैं, करने लगते हैं, क्योंकि उनका थिंकिंग अभी तक बाइबल के हिसाब से बदला नहीं है। यहाँ पे पौलुस कहता है हम खुद की प्रशंसा खुद नहीं करते हैं, हमको खुद की प्रशंसा करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे जो काम है, हमारा जो हमारे अंदर जो है वो लोगों को नज़र आ ही जाता है जब हम सच्चे सच्चे रहते हैं। जो भी काम हमको दिया जाता है, जो भी हम कर रहे हैं, वो भले लोग नहीं देखें, प्रभु उसको ज़रूर देखते हैं। आखिरी वचन में हम देखते हैं कि प्रभु ही हमारी प्रशंसा करेगा। इंसान हमारी कितनी भी प्रशंसा करे, बड़ाई करे, कुछ भी हमको बहुत हमारी तारीफ़ करे, तो भी हम इंसान के प्यार को तो जानते ही हैं कि इंसान आज प्रशंसा करेगा, कल वो ही इंसान अपने ही उसी होठों से हमारी, हमको श्राप भी दे सकता है, क्योंकि कई बार दुनिया में हम देखते हैं कि समय बीतते लोग भी बदल जाते हैं, चीज़ें बदल जाती हैं, कुछ भी एक जैसा हमेशा के लिए नहीं रहता, लेकिन प्रभु की ओर से हमको तारीफ पाना है कि एक दिन जब हम और प्रभु जब हमको प्रशंसा करेंगे, प्रभु जब हमको आगे बढ़ाएँगे, तो जैसे मैंने पहले भी कहा था, तो प्रभु ही हमको एक ऊँचे स्थान पे रखेंगे जब उनको, जब हम तैयार रहेंगे उसके लिए। तो हमको समय से पहले हमारी प्रशंसा करने के लिए बहुत दौड़ने की ज़रूरत नहीं है। फिर हम ये देखते हैं कि पौलुस यहाँ बारह वचन में और एक चीज़ हम पढ़ते हैं, वो कहते हैं हम कुछ लोगों की तरह नहीं है जो आपस में बहुत तुलना करके तो एक दूसरे के साथ आ, मिलन करके तुलना करके आ, खुद को खुद को घमंड मतलब घमंड वो महसूस कर रहे हैं। एक दूसरे में बहुत उनका कंपैरिजन रहता है, एक दूसरे से अपनी तुलना करते रहते हैं। तो मसीह के कलीसिया में भी हम कई बार इस बात को देखते हैं, दुख की बात है कि बहुत सारे लोग अभी भी आ, तुलना कर रहे हैं एक दूसरे के बीच। जो इंसान, सबसे पहले हमको ये समझना है कि जो इंसान सचमुच पिता परमेश्वर से जुड़ा होगा, जो परमेश्वर के दिल को जानता है, जो परमेश्वर के साथ करीबी रिश्ता में चलता है, जो आत्मा से चलाया जाता है, वो कभी भी इंसान को देखेगा नहीं, लेकिन वो प्रभु को देख, देखेगा। जैसे हम जब पिता परमेश्वर के चेहरे को देखते हैं, प्रभु से हम चलाए जाते हैं, तब हम, हमारा मार्ग प्रभु ही नियुक्त करते हैं और उस मार्ग में हम चलते रहते हैं। जो एक दूसरे की तुलना करते हैं, जिनको स्वर्ग से जो चलाए नहीं जाते हैं, वो दुख की बात है कि एक दूसरे के साथ तुलना करते रहते हैं। वो सोचते हैं ये क्या कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, हमको भी वो ही करना है। दूसरा कुछ, दूसरे कुछ जो कर रहे हैं उसको देख के आपको ये नहीं समझना है कि आपको भी वो ही करना है, क्योंकि शायद उनका जो मार्ग अलग होगा, आपका मार्ग अलग होगा। वो प्रभु से बुलाए गए हैं एक पर्टिकुलर चीज़ को करने के लिए, एक खास काम उनके लिए रखा गया है, उस काम को वो कर, कर रहे हैं।
अगर आपके लिए कुछ और प्रभु ने रखा है तो एक दूसरे में तुलना करके, एक दूसरे में लड़ लड़ झगड़ के, एक दूसरे में बड़ा छोटा, कौन बड़ा है कौन छोटा है। जैसे हम ये भी देखते हैं कि पहले वो करके कोई फ़ायदा नहीं है। आ, पहले हम ये भी देखते हैं कि जब यीशु मसीह के चेले आत्मा को पाए पाए नहीं थे, जब वो यीशु मसीह के साथ थे तो उनमें कितने लड़ाई झगड़ा सब हम देखते हैं कि वो कैसे सोचते थे कि हम में से बड़ा कौन है। वो ऐसे बहस करने लग जाते थे कि हम सभी में से बड़ा कौन है, कौन आ, सबसे स्पेशल है, कौन सबसे खास है। तो जब तक हम प्रभु के दिल को नहीं समझेंगे हम ऐसे ही करते रहेंगे। हम दूसरों के साथ तुलना करके अपने को बड़ा नहीं कर सकते हैं। सचमुच प्रभु हमसे जो चाहते हैं वो हमको उसी मार्ग में हमको, जो मार्ग हमारे लिए नियुक्त किया गया है उस मार्ग में हमको चलना है। तो यहाँ पे भी पौलुस कहते हैं कि हमारे लिए एक इलाका है, बोले तो एक यहाँ पे वो बोलते हैं कि हमारी सीमा है। तो ये बोलते हैं हमारा एक इलाका है, जैसे इंग्लिश में लिखा है स्फेयर, मतलब एक गोल चक्र आप समझ लीजिए, हमारा एक इलाका है जिसमें तुम हो। तो उनकी, उन लोगों की बात कर रहे हैं जो पौलुस जिनकी सेवा कर रहे थे, जिनके लिए सेवा कर रहे थे। तो वो कहते हैं कि तुम, ये हमारा इलाका है जो प्रभु ने हमें दिया है, प्रभु ने तुम्हें हमारे लिए दिया है। तो मुझे जो है, इस पौलुस यूँ कहता है कि मुझे तुम्हारे पे ध्यान रखना है और कुछ जो क्या कर रहे हैं वो मुझे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। जो प्रभु ने मुझे दिया है उसमें मैं आनंद होता हूँ, उसमें मैं बड़ाई करता हूँ, उसमें मैं जो है घमंड करता हूँ, ऐसा कहते हैं। मतलब उसमें वो आनंद होते हैं। घमंड मतलब ये जो पाप घमंड है उसकी हम बात नहीं कर रहे हैं। जैसे सत्रह वचन में भी लिखा है कि जो घमंड करे वो प्रभु में घमंड करे। इसका मतलब है कि जो घमंड मतलब हमको ये नहीं समझ लेना है कि जो पाप वाला घमंड, पर गर्व करना, जैसे कोई, जैसे मम्मी पापा अपने बच्चों में गर्व लेते हैं, तो उसी प्रकार पौलुस कहते हैं कि तुम जो हो मेरे, जैसे हम सोच सकते हैं मेरे खेत हो, तुम मेरे खेत हो, तुम मेरे, मुझे दिए दिए गए हो, तो मेरे मेरे इलाका में तुम हो, तुम, तुम्हारी मैं सेवा कर रहा हूँ, तो उसमें मैं गर्व कर रहा हूँ जो मैं, मुझे दिया गया है। वो कहते हैं कि दूसरे इंसानों के मेहनत, जो मेहनत है उसमें मैं गर्व नहीं कर रहा हूँ, उसमें मैं अपना टांग नहीं लड़ा अड़ा रहा हूँ, उसमें मैं जा नहीं रहा हूँ, मेरा जो काम है उसको मैं ठीक से कर रहा हूँ। तो ये हमारे लिए भी बहुत ज़रूरी है। तो हर कोई जो है इस दुनिया में, उनको एक इलाका प्रभु ने एक इन्फ्लुएंस, स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस हम कह सकते हैं, कुछ काम का इलाका हम कह सकते हैं, नहीं तो अपने जो जो एक हद हम बोलते हैं, सबका एक हद है, उस हद में हमको रहना है। और हमको जो प्रभु ने दिया है उसको हमको बहुत ज़रूरी समझना है। जैसे छोटा सा भी हमारा, हमारी दुनिया में जो हमारे छोटा सा जो हमारा इलाका है, हमारा घर है, हमारा परिवार है, हमारा काम है, हमारे जो करीबी लोग हैं, जो जिनके साथ हम बात करते हैं, जिस समाज में हम रहते हैं, जिस गली में हम रहते हैं, ये सब भी हम समझ सकते हैं हमारा इलाका है। तो वो भी प्रभु के लिए बहुत ज़रूरी है। तो कई लोग दुख के लोग, कई लोग दुख की बात तो ये है कि वो जो छोटा मोटा उनके लिए दिया गया है उसको बहुत तुच्छ समझ लेते हैं, और फिर वो इसलिए कुछ बड़ा प्रभु उनको दे नहीं पाते हैं, लेकिन क्योंकि छोटे बात में ही वो विश्वास योग्य नहीं रह पाते, क्योंकि उसका मूल्य वो नहीं समझ पाते हैं। तो छोटी छोटी बातों को भी हमको ध्यान देना है। जैसे इंग्लिश में एक कहावत है, विंग्स ऑफ अ बटरफ्लाई, कि एक तितली जब अपने पंखों को हिलाती है उससे भी एक बड़ा तूफान आ सकता है और कहीं। इसका मतलब ये है कि आप छोटी सी एक बात एक छोटे बच्चे को भी आप कह दोगे आज, कई साल पहले, कई साल बाद वो बात उसके मन में एक बीज जैसा बन जाता है। फिर वो उस बात के कारण उस बीज का कुछ इतना बड़ा पौधा कभी-कभी उग जाता है आपकी एक छोटी सी बात के कारण। कितनी कहानियों को हमने सुना है जहाँ पे कोई बोलता है कि ऐसे टीचर ने मुझे ये बोला, टीचर ने मेरी तारीफ़ की, मुझे एनकरेज किया, तो उससे मुझे साहस मिली, उससे मैं आगे जाके ये कर पाया, वो कर पाया। फिर पूरे दुनिया में कितना आ, समाज में कितना वो कर पाए, सब कुछ का शुरुआत एक छोटा सा कुछ अच्छा शब्द किसी ने बोल दिया। तो हमारे पास जो है उसको हमको बहुत इम्पोर्टेंट समझना है। तो कोई किसी एक प्रभु की दासी को मैंने इस प्रकार बोलते हुए सुना कि आपका एक छोटा सा घर हो सकता है, अगर उस छोटे से घर को आप साफ सुथरा नहीं रखेंगे, उस छोटे से घर की जो चीज़ें हैं उसको आप अच्छी तरह मेंटेन नहीं कर पाएँगे, तो प्रभु आपको बड़ा घर नहीं दे पाएँगे, क्योंकि बड़े बड़े घर को आप संभाल नहीं पाओगे। जब आप जब आप एक छोटे से घर को ही संभाल नहीं पा रहे हो तो आप एक बड़े घर को कहाँ से संभाल पाओगे। तो आ, तो हम देखते हैं कि ये जो हमारा इलाका है उसमें हमको रहना है, उसमें हमको विश्वास योग्य रहना है, क्योंकि पौलुस यहाँ पे आगे ये भी कहते हैं कि हम अपनी सीमा से बाहर हम बढ़ना नहीं चाहते हैं, और ये भी नहीं हम अपने दूसरे जो काम कर रहे हैं उसका आ, उसकी महिमा को हम नहीं लेना चाहते हैं। तो ये एक ह्यूमन नेचर है, दुख की बात है कि कई लोग अपने से कुछ जो करते हैं वो उसमें अच्छी तरह नहीं कर पाते हैं, लेकिन जब दूसरे कुछ करते हैं उसमें वो महिमा को पाना चाहते हैं, लेकिन प्रभु ये हमसे नहीं चाहते हैं। और आखिरी में वो कहते हैं कि जो भी गर्व करे वो प्रभु में गर्व करे। तो प्रभु ही हमारे सबसे बड़ा खजाना है हम हर किसी के लिए, भले हम प्रभु के लिए कुछ करें या प्रभु के लिए हम कुछ नहीं भी करें, हमसे जो होता है हम कर सकते हैं, क्योंकि एक ही दुनिया में एक ही ज़िंदगी हमारे लिए है। वैसे तो हमेशा की ज़िंदगी हमारे लिए है स्वर्ग में, लेकिन यहाँ की हमारी ज़िंदगी वो छोटी सी है, कम समय की है, लेकिन उसमें हम बहुत कुछ प्रभु के लिए कर सकते हैं और प्रभु में हमको गर्व आ, होना है। तो हम प्रार्थना करेंगे। पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद करते हैं। पिता, इन वचनों के लिए धन्यवाद करते हैं। पिता, कितना कुछ हमको दिया गया है, कितनी बातें हम जानते भी नहीं हैं, हमने कभी सोचा भी नहीं है। पिता, जो हम हमारे इलाके में हम कर सकते हैं, हम कुछ अच्छा शब्द बोल सकते हैं, हम कुछ छोटा सा अच्छा काम कर सकते हैं, हम किसी के दिल को खुश कर सकते हैं, हम कुछ आ, किसी को साहस दे सकते हैं, हम किसी को तसल्ली दे सकते हैं, हम किसी के दिल को टूटने से बचा सकते हैं, हम किसी को बढ़ा सकते हैं, हम किसी के लिए खंबा बन सकते हैं। पिता, हम इन छोटी बातों को बहुत तुच्छ नहीं समझे, लेकिन कितना ज़रूरी है ये सब करना। यीशु मसीह ने कहा, तुम एक छोटे से एक बच्चे को भी मेरे नाम से, छोटे से छोटे को भी एक ठंडा पानी ग्लास का ठंडा ठंडा पानी का ग्लास दोगे तो भी तुम्हारा इनाम, उसका इनाम तुमको ज़रूर मिलेगा। तो हर छोटी बात के लिए इनाम हमारे लिए है पिता, वो हम हमेशा याद रखें। हम इस दुनिया के लिए नहीं, हम इंसान की सेवा नहीं, पर हम तेरी सेवा करें। पिता, कोई भी इंसान हमारी तारीफ़ करे या ना करे, भले इस दुनिया में हमको प्रशंसा मिले या ना मिले, ज़रूर एक दिन जो हमने किया उसका हम हम फल ज़रूर काटेंगे। पिता, हम धन्यवाद करते हैं, सबको तेरे हाथों में सौंप देते हैं, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।